तो फ्रेंड्स, इस वाले फैब्रिक से हम बनाएँगे palazzo, जो कि palazzo के लिए फैब्रिक तो हमें टू मीटर चाहिए, लेकिन ये सलवार का है तो मार्केट से जो फैब्रिक आया है वो टू पॉइंट फाइव मीटर है। तो पहले हम इसको स्प्रेडिंग कर लेंगे और इस तरह से डबल करके ऑन फोल्ड कर देंगे। फैब्रिक को हमने डबल कर लिया है, मतलब कि लंबाई में पूरा इस तरह से। जो हमारा अर्ज है उसको इस तरह से डबल करके सेल्वेज को मैंने अपनी तरफ कर लिया है। तो यहाँ पर हम पहले फ्रंट वाला पार्ट निकालेंगे और उससे पहले हम फैब्रिक को इक्वल कर लेंगे। तो जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है जो इस तरह से हो रहा है, ये हमारी कटिंग में नहीं है, इसको कट करके इक्वल कर देते हैं पहले। अब हम मार्किंग करेंगे palazzo की। 1.5 इंच यानी कि डेढ़ इंच हम ऊपर निकाल देंगे बेल्ट के लिए, क्योंकि बेल्ट हम अलग से जॉइंट करेंगे। इसके बाद हम लेंगे टोटल लेंथ। तो टोटल लेंथ है हमारी 38 इंचेस और यहाँ से भी हम इतना ही लेंगे 1.5 इंच ऊपर निकालने के बाद। अब मैं नीचे की तरफ ले रही हूँ बॉटम की तरफ से। तो देखिए ये है हमारी टोटल लेंथ 38 और मैंने टू इंचेस एक्स्ट्रा लिया है, तो ये हो गया 40। और इसके बाद हम बॉटम पर मार्किंग करेंगे। तो बॉटम जितना भी चौड़ा आपको चाहिए, मुझे यहाँ ज़्यादा चौड़ा चाहिए क्योंकि कस्टमर की डिमांड है, उन्हें नीचे से बॉटम जो है वो चौड़ा चाहिए, तो मैंने लिया है इलेवन इंचेस। ये है हमारा फ्रंट वाला पार्ट। तो फ्रेंड्स अब जो है हमारा वो है मेन पार्ट। तो यहाँ पर जो भी आपके हिप साइज है यानी कि वेस्ट, तो आप लो वेस्ट पर नाप लीजिए जैसे जहाँ भी पहनते हैं। तो यहाँ पर हमारा है 44 इंचेस, तो 44 का वन फोर हुआ 11, 11 में हमने 2.5 यानी कि ढाई इंच और ऐड किया है, तो ये हो गया हमारा 13.5 यानी कि साढ़े तेरह इंच। और यहाँ पर हम लेंगे 12 इंचेस। ये बैठने में काफ़ी कंफर्टेबल रहता है, तो लेडीज़ों को अक्सर यहाँ दिक्कत होती है, तो हम लेंगे यहाँ पर 12 इंचेस। उसके बाद हम 2 इंचेस इधर की तरफ एक्स्ट्रा ले लेंगे शेप देने के लिए। इसके बाद हम फिर से बॉटम की तरफ आते हैं, तो बॉटम को हम इस वाली लाइन से जॉइंट कर देंगे इस तरह से। पहले मैं आपको अच्छे से दिखा देती हूँ मैंने किस तरह से मार्किंग की है। अब यहाँ मार्किंग कर देंगे। तो फ्रेंड्स आपको एक चीज़ बता दूँ मैं, आ, ये वाली जो कटिंग है वो ट्राउज़र में भी काम आती है। ट्राउज़र और palazzo की कटिंग मैं सेम ही करती हूँ, आज तक मेरी कोई कंप्लेन नहीं आई है। अगर आप इस तरह से कटिंग करेंगे तो आपकी कोई कंप्लेन नहीं आएगी। शेप देने के बाद ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट जो है वो तैयार हो गया है। तो अब हम इसकी कटिंग करेंगे। कटिंग करने के बाद मैंने फ्रंट वाले पार्ट को दूसरे वाले फैब्रिक के ऊपर रख दिया है, क्योंकि अब हम बैक वाले पार्ट की कटिंग करेंगे। यहाँ पर हम टू इंचेस एक्स्ट्रा लेंगे फ्रंट वाले पार्ट से।
और यहाँ पर हम एक स्ट्रेट लाइन बनाएँगे। जैसे कि हमने 12 इंचेस आसन लिया था, हम फिर से 12 इंचेस लेंगे। इसके बाद हमें क्या करना है? 2.5 इंचेस यानी कि ढाई इंच हम ऊपर की तरफ़ और एक्स्ट्रा लेंगे। ये बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें ढाई इंच और प्लस करना है। और इस तरह से टू इंचेस और बाहर की तरफ़ लेंगे शेप देने के लिए। एक बार और शेप देंगे हम। और जो 2.5 इंचेस हमने ऊपर की तरफ़ लिया था, उसको हम इस तरह से साइड वाले कॉर्नर से जॉइंट कर देंगे। तो यहाँ पर हम मार्किंग कर लेंगे। देखिए, इस तरह से हमें मार्किंग करनी है और वापस इसे बॉटम से जोड़ देंगे, जैसे हमने फ्रंट वाले पार्ट को जोड़ा था। तो बैक वाले पार्ट को मैंने टू इंचेस एक्स्ट्रा लिया है। इस तरीके से ही हमारा ट्राउज़र बनता है। ट्राउज़र में सिर्फ़ नीचे से हमें उसको कम चौड़ाई रखनी पड़ती है और palazzo में हमने नीचे से चौड़ाई ज़्यादा रखी है। सिर्फ़ इतना सा ही डिफरेंस है। इसके बाद जो फैब्रिक बचा हुआ है हमारा साइड से, उसमें से हम पॉकेट निकालेंगे और बेल्ट निकालेंगे। तो पॉकेट के लिए और बेल्ट के लिए ये फैब्रिक बहुत है। मतलब कि आसानी से आप लोगों की पॉकेट और बेल्ट निकल आएगी। तो यहाँ पर हम 11 इंचेस ले रहे हैं लेंथ वाइज और वेट वाइज हम ले रहे हैं सिक्स इंचेस पॉकेट को, क्योंकि लोगों की डिमांड रहती है कि पॉकेट थोड़ा हमें गहरा चाहिए जिसमें हम कोई सामान आराम से रख सकें। तो इसलिए मैं पहले नाइन इंचेस लेती थी, अब मैं इसको इलेवन इंचेस लेती हूँ। पॉकेट की कटिंग करने के बाद अब हम बेल्ट की कटिंग करेंगे। तो बेल्ट मैं यहाँ पर लूँगी फोर इंचेस। इसमें हमें इलास्टिक लगानी है तो फोर इंचेस हमारा काफ़ी रहेगा। और बाकी के जितने भी आपके पार्ट हैं, आप उसके अकॉर्डिंग मतलब जो आपकी वेस्ट है उसके अकॉर्डिंग अपने बेल्ट को कट कर लीजिए। जिसमें से मैंने बेल्ट निकाली है वो ऑन फोल्ड फैब्रिक है, क्योंकि वो हमारी तरफ़ से ऑन फोल्ड था। और इसके बाद ये बच गया हमारा फैब्रिक हाफ़ मीटर, इसे हम साइड में कर देते हैं, जिसमें आप कुर्ती में डिज़ाइन विज़ाइन भी लगा सकते हैं, आप और किसी काम में ले सकते हैं। I hope कि आज का video आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और जिन लोगों को भी हेल्प की ज़रूरत है उन तक इस video को पहुंचाएँ। नेक्स्ट video पर मिलते हैं। बाय।